दुनिया में ऐसे कई जानवर हैं जो कुछ समय बाद एक्सटिंक्ट यानी कि खो जाएंगे और कई साल बाद ऐसा भी टाइम आएगा जब हमने ये जानवरों के बारे में सुना भी नहीं होगा और ना ही इनके बारे में कुछ पता होगा। इनमें से कई जानवर एंडेंजर्ड स्पीशीज में से हैं और हमें पूरे प्रयास करने चाहिए इन जानवरों को बचाने के लिए ताकि ये एक्सटिंक्ट ना हो। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम 10 ऐसे जानवरों के बारे में बात करने वाले हैं जो शायद से कुछ ही टाइम बाद एक्सटिंक्ट हो जाए। तो अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से डेली अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्लेंडर लॉरिस, ये जानवर आमतौर पर श्रीलंका में पाया जाता है और अभी ये जानवर की संख्या काफी तेजी से घट रही है। ऐसा इसलिए ताकि लोगों को लग रहा है कि ये जानवर के बॉडी पार्ट्स लेप्रेसी जैसे बीमारी से हमको बचाते हैं और शापित चीजों से भी हमको बचाए रखते हैं। बम्बलबी बैट, ये आमतौर पर थाईलैंड और दक्षिण बर्मा में पाए जाते हैं। ये जानवर की संख्या भी धीरे धीरे कम होती जा रही है क्योंकि इनके जगह पे मनुष्य अपने घर मकान बांध रहे हैं और इनके रहने की जगह धीरे धीरे कम होती जा रही है। प्रोबोसिस मंकी, ये बंदर की जात केवल ब्रनो में पाई जाती है और डिफॉरेस्टेशन यानी कि जंगल के पेड़ की कटाई की वजह से ये जानवरों की संख्या आधे से भी कम हो चुकी है। स्नैप नोज्ड मंकी, ये जानवर लगभग 13,000 फीट की ऊंचाई पर एशियन जंगल में पाए जाते थे, बट यहाँ पे भी डिफॉरेस्टेशन यानी कि जंगल के पेड़ की कटाई की वजह से ये जानवर की संख्या भी घटती जा रही है। एक्सोलोटल, देखा जाए तो एक्सोलोटल काफी छोटे छोटे जीव है जो सेंट्रल अमेरिका जिले में पाए जाते थे, लेकिन हाल ही में वो जगह में कोई भी ऐसा जीव पाया नहीं गया है। The gharial crocodile, ये बेसिकली इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं एंड अब ये जानवर की संख्या 235 से भी कम हो चुकी है एंड इसका यही कारण है because उस जगह पे फिशिंग काफी ज्यादा होती है एंड जो 235 नंबर है तो एक्चुअली इन मगरमच्छ के पॉपुलेशन का केवल 2% ही है। ककापो, ककापो वैसे दुनिया के सबसे तेज तोते हैं और उन्हें चूहे और भंडारों के लिए संवेदनशील बना सकते हैं। न्यूजीलैंड में इन जानवरों को लाया गया था बट अब इनमें से केवल 128 ही अभी बाकी है। ओल्म, ओल्म ये एक एकदम अजीब दिखने वाला जानवर है और ज्यादातर मध्य और दक्षिण पूर्व यूरोप की गुफाओं में पाया जाता है। वो ज्यादातर अंधेरी गुफाओं में रहते हैं क्योंकि उनकी आंखें अब तक विकसित नहीं है। उनके पास मूत्र की अत्यधिक शक्ति है और जल प्रदूषण के कारण इनकी संख्या भी धीरे धीरे घट रही है। तो गुटी स्पाइडर, ये जानवर भारत के जंगल में एक छोटे से हिस्से में पाए जाते हैं बट हालांकि कुछ लोग इन मकड़ियों को पकड़ के इनको स्मगल करते हैं और थोड़े बहुत पैसे भी कमा लेते हैं एंड इनकी वजह से इन मकड़ियों की संख्या भी धीरे धीरे कम होती जा रही है।
The bearded vulture. ये चमकीली गिद्ध उच्च हिमालय और यूरोप और एशिया ऐसे अन्य पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। काफी साल पहले ये गिद्ध छोटे बच्चों के लिए खतरा माने जाते थे, बट अब इनकी संख्या केवल 10,000 ही है, तो इनकी संख्या भी धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो फ्रेंड्स, बस आज के इस वीडियो में इतना ही था, 10 ऐसे अजीब जानवर के बारे में जो कुछ समय बाद एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। तो ऐसा ना हो तो हमें हमारा पूरा प्रयास करना चाहिए इन जानवरों को बचाने के लिए। और अगर आप सबको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी चैनल ASKIGURU को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।